Hello and welcome to our YouTube channel Bank Employees News Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ नई information लेकर आए हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस टाइम पे जैसी स्थिती चल रही है सारी कंट्री को almost lockdown कर दिया गया है और कुछ states में तो 31st मार्च तक fully lockdown कर दिया गया है सिर्फ कुछ essential services को छोड़ के जिसमें कि banking भी एक है लेकिन कहा जा रहा है कि RBA जल्द ही banks के timing के लिए या banks को बंद करने के लिए भी जल्द ही अदेश जारी करेगा करोना की दहशत को देखते हुए bankों के कामकाज को गठाने की त्यारी की जा रही है Reserve Bank of India ने सभी bankों के management के साथ meeting की है और उन्होंने जल्द ही निर्देश जारी करने के order दिये हैं जिसमें कहा गया है कि करोना के संकमन्ट से बचने के लिए कम से कम लोगों से contact रखें और इसके साथ साथ bank करनियों को sanitizer और अन्य जो सुरक्षा विवस्थाएं हैं वो शाखाओं में की जाएं दूसी तरफ ग्राहकों से भी अपील की गई है कि वो बैंकों में कम से कम आएं बहुत जरूरी हो तभी बैंक में आएं और जादा से जादा डिजिटल लेंदिन करें इसके तहट बैंकों के कामकार्च के घंटे घटाने का भी प्रस्ताव त्यार किया जा रहा है कहा जा रहा है कि बैंकों के कामकार्च को दो से तीन घंटे घटाया जा सकता है इसके लावा कारोबारों के हला देखते हुए उन्हें भी रहा देने की तियारी की जा रही है काम का श्ठप होने से लोन के किष्टों पे असर होगा इसलिए RBA लोन खातों को NPA से बचाने के लिए अतिरिक्ट समय देने का प्लैन भी बना रही है इस प्लैन के तहत NPA को बचाने के लिए उन्हें 30 से 60 दिन का अतिरिक्ट समय दिया जाएगा ICICI bank ने तो अपने branches को खुलने के time को भी change कर दिया है पहले bank 10 से 4 तक customers के लिए customer service के लिए खुले रहते थे लेकिन अभी ICICI bank ने एक नया circular जारी किया है और उन्होंने कहा है कि bank की जो नई timings होंगी वो 10 से 2 बज़े तक ही होंगी customers के लिए तो उमीद करते हैं कि जल्द बाकी bank management से इस रिगार्डिंग कोई सक्त फैसला लेंगी और जल्द ही बैंकों को या तो alternate days पे खोला जा सकता है या फिर उन्हें timing कम करके खोला जा सकता है इसके साथ आइभी ने भी ग्राहकों से अपील की है कि एक दूसरे की मदद करें और इंडिया की मदद करें आइभी ने एक अपील जारी की है जिसमें कि उन्हें कहा है कि देश में क्रोना वाइरस का असर बहुत फैल रहा है इसलिए member banks भी अपनी banking services को जारी रख सकें इसके लिए कड़े कदम उठाने की जरूरत है और इसके साथ साथ customers को भी services मिलती रहें ताकि उन्हें कोई परिशानी ना आए आई बीए ने अपील की है कि जितनी भी bank की services है चारतर online उपलब्ध हैं तो उन्होंने सबसे request की है कि गैर जरूरी कामों के लिए bank branches में ना आया जाए और mobile और online banking channels का परियोग किया जाए इसके साथ साथ digital services से आपको balance inquiry और बाकी की भी information मिल सकती है और अगर कोई internet banking यूज नहीं कर सकता है तो वो banking की IVR facility, message check facility और बाकी facilities का यूज करके भी balance check कर सकते हैं इसलिए उन्होंने काया कि कस्मा सिर्फ कुछ कामों के लिए ही बैंक आए जैसे कि cash deposit और withdrawal, checks की clearing, nap strategies, government transactions के लिए बाकी जो भी non essential services है जैसे कि passbook printing, account opening और statement printing इन कामों को बाद में भी किया जा सकता है और उन्होंने काया है कि हम उमीद करते हैं कि कस्मार इस बात को समझेंगे और सभी की family के well-being सब के लिए सबसे पहली priority है उमीद करते हैं कि IBA के इस appeal के तायत bank management सभी कुछ strict action लेंगी और जो गयर ज़रूरी काम हैं उन्हें कुछ समय के लिए बंद कर देंगी और bank branches के खुलने के time में भी changes करेंगी तो friends आज की वीडियो में बस इतना ही ऐसे ही updates लेके हम आपके साथ मिलते रहेंगे धन्यवाद